Happy Diwali to you all. Diwali के दिन बहुत बड़ा धमाका होने वाला है IPL Retentions को लेकर। सभी टीम्स के आईपीएल रिटेन खिलाड़ियों की लिस्ट सामने आ चुकी है, किस टीम ने किस खिलाड़ी को रिटेन किया है पूरी जानकारी आ चुकी है और इस वीडियो में मैं आपको सारी टीम्स की डिटेल देने वाला हूं, इसलिए प्लीज़ आप वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा और आखिरी तक देखिएगा। rishabh pant को लेकर बड़ा अपडेट है, श्रेयस अय्यर को लेकर बड़ा अपडेट है, साथ में केएल राहुल को लेकर भी बड़ा अपडेट है। क्या कुछ अपडेट्स आए हैं CSK की तरफ से भी, सारी टीम्स की बात करेंगे, एक भी टीम नहीं छोड़ेंगे भाई, ठीक है। तो प्लीज़ आप आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा। मेरा नाम Shashank Yagnik है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपको बता दूं कि इस चैनल पर आपको cricket की सारी कवरेज मिलती है, इसलिए प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल प्रेस कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा भाई, क्योंकि चैनल पर मैं अकेला काम करता हूँ, वीडियो एडिट भी करना, कंटेंट निकालना और आप सबके लिए उसको क्रिएट करके अपलोड करना, ये सारी चीज़ें मैं खुद करता हूँ। इसलिए अगर आप सब सपोर्ट कर देंगे मुझे इस वीडियो को लाइक करके तो मेरे लिए अच्छी बात रहेगी, हमारे चैनल के लिए अच्छी बात रहेगी, चैनल ग्रो होगा और यूट्यूब अगर लाइक अगर आप इस वीडियो को करेंगे तो यूट्यूब इसे बाकी लोगों को भी शो करेगा, कंटेंट को रिकमेंड करेगा देखने के लिए। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब बात कर लेते हैं एक एक करके सारी टीम्स के रिटेंशन की। सबसे पहले बात करते हैं CSK की। तो CSK से पांच नाम सामने आ चुके हैं जिनको वो रिटेन करने वाले हैं। सबसे पहला नाम ऋतुराज गायकवाड़ कप्तान, उसके बाद में जो दूसरा नाम है रविंद्र जडेजा, फिर शिवम दुबे, मतीशा पतिराना का नाम है और फिर धोनी का अनकैप्ड प्लेयर के रूप में नाम है। ये पांच खिलाड़ी हैं, बट इसमें एक क्लॉज आ रहा है छोटा सा, इसमें एक बहुत बड़ा बदलाव हो सकता है और हो सकता है कि रविंद्र जडेजा और शिवम दुबे दोनों को टीम रिटेन ना करे, ठीक है। इसके ऊपर बहुत बड़ी खबर है और ऐसा क्यों होगा, किसी और प्लेयर को टारगेट कर रहे हैं ये। अगर आपको वो वीडियो देखना है तो प्लीज़ आप इस वीडियो के लास्ट में या फिर मैं उसको आई बटन पे अटैच कर दूंगा, आप वो वीडियो भी देखिएगा जा करके कि रविंद्र जडेजा और शिवम दुबे को रिटेन ना करने की बात क्यों हो रही है। शिवम दुबे को तो आरटीएम के जरिए पिक कर सकते हैं, रविंद्र जडेजा को भी आरटीएम के जरिए पिक कर सकते हैं, बट CSK को भी पैसा बचाना बहुत ज़रूरी है। और ये इनसाइड इन्फॉर्मेशन निकल करके आई है कि CSK की टीम एक खिलाड़ी को टारगेट करने जा रहा है इस IPL ऑक्शन में, तो उसके पीछे जितनी जी जान है सब CSK की टीम झोंक देगी अपनी। तो CSK से वो बहुत बड़ा अपडेट रहेगा, उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, आई बटन पे आपको दिखाई भी दे रहा होगा। अब बात कर लेते हैं गुजरात टाइटंस की। तो गुजरात टाइटंस कौन-कौन से खिलाड़ियों को रिटेन करने वाली है, बड़ी खबर एक आपको दे दूं कि गुजरात टाइटंस ने है ना राशिद खान और शुभमन गिल दोनों को रिटेन कर लिया है, ठीक है। पहली बात आ रही थी कि दोनों को हो सकता है रिटेन ना करे, बट उन्होंने दोनों को रिटेन कर लिया है। और साथ में साई सुदर्शन का भी नाम है, उसके बाद राहुल तेवतिया, शाहरुख खान का भी नाम इसमें है। तो इस तरीके से ये खिलाड़ी हैं जो कि रिटेन होंगे। शुभमन गिल, राशिद खान, साई सुदर्शन, राहुल तेवतिया, शाहरुख खान। तो ये गुजरात टाइटंस के वो खिलाड़ी हैं जो कि रिटेन होने जा रहे हैं इस IPL ऑक्शन से पहले। उसके बाद बात कर लेते हैं केकेआर की। केकेआर से बड़ी बड़ी खबरें कुछ आई हुई हैं। केकेआर से खबर आई है, सुनील नरेन को टीम रिटेन कर रही है, रिंकू सिंह को टीम रिटेन कर रही है, हर्षित राणा को रिटेन कर रही है और वरुण चक्रवर्ती को टीम रिटेन कर रही है। चार खिलाड़ी हैं जिनको रिटेन कर रही है टीम। अब आंद्रे रसल को टीम रिटेन करने के मूड में नहीं है, लॉन्ग रन में उनको नहीं देख रही है टीम। श्रेयस अय्यर ने बहुत बड़ा अमाउंट एक बोल दिया है जिसकी वजह से उनको टीम रिटेन नहीं कर पाएगी। वो डिटेल अमाउंट, डिटेल वीडियो जो है, वो जो डिटेल वीडियो है अभी आई बटन में आपको पॉपअप भी हो रहा होगा, आप उसको भी जाकर के देख सकते हैं कि केकेआर और श्रेयस अय्यर के बीच में क्या मीटिंग हुई है, मीटिंग के अंदर क्या कुछ हुआ है जिसके कारण श्रेयस अय्यर को केकेआर की टीम रिटेन नहीं कर रही है। तो वो भी एक बड़ा अपडेट रहेगा। उसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर हम लखनऊ सुपर जायंट्स की। तो देखिए लखनऊ सुपर जायंट्स और केएल राहुल के बीच में क्या कुछ हुआ, पहले वाली बात से अब की वाली बात बहुत अलग है। केएल राहुल और एलएसजी के ओनर संजीव गोयनका के बीच में क्या बात हुई थी रिटेंशन से ठीक पहले, उस पर एक बहुत बड़ी खबर आई है। वो वीडियो भी आपको डिटेल में मिल जाएगा, आप आई बटन पे उस पर क्लिक कर सकते देख सकते हैं। अभी फ़िलहाल बता देता हूँ कौन कौन से खिलाड़ियों को ये रिटेन कर रहे हैं। निकोलस पूरन, मयंक यादव, रवि बिश्नोई, उसके बाद में मोहसिन खान और आयुष बदोनी। तो ये खिलाड़ी हैं जिनको एलएसजी की टीम रिटेन कर रही है। और केएल राहुल रिटेन क्यों नहीं हुए हैं या उनको क्यों रिटेन नहीं किया है या उन्होंने रिटेंशन से मना कर दिया था, डिटेल क्या है आई बटन पे क्लिक करके ज़रूर देख लीजिए। अब बात कर लेते हैं राजस्थान रॉयल्स की। तो राजस्थान रॉयल्स से जो खिलाड़ी रिटेन हो रहे हैं उसमें संजू सैमसन, यशस्वी जायसवाल, रियान पराग, संदीप शर्मा, ये चार खिलाड़ी हैं जो रिटेन हो रहे हैं। Jos Buttler, Yuzi Chahal retention में नहीं है, ऑक्शन में दिखाई देंगे। तो अपने आप में एक बड़ी चीज़ रहेगी, क्या बटलर आरसीबी जाएंगे, क्या बटलर एलएसजी जाएंगे, क्या बटलर पंजाब चले जाएंगे, देखने वाली बात रहेगी भाई। और बहुत मज़ेदार ये होने वाला है, ठीक है। इसके बाद में बात करें सनराइजर्स हैदराबाद की, तो क्लासन का उन्होंने पहले ही बता दिया था तेईस करोड़ में उनको रिटेन किया है। उसके बाद पैट कमिंस ने अठारह करोड़ में, उसके बाद अभिषेक शर्मा चौदह करोड़, ट्रेविस हेड चौदह करोड़ और नीतीश कुमार रेड्डी को छः करोड़ में उन्होंने रिटेन किया है। इसके बाद बात कर लेते हैं जो मतलब अभी तक की जो इन्फॉर्मेशन आई हुई थी, जिन टीम से इन्फॉर्मेशन आई है वो सब कुछ आपको बता दिया है। तो अब डिटेल में जिन जिन टीम्स पर मैंने वीडियो किया है आपको आई बटन में भी दिख जाएगा और साथ में अभी तक दिख भी गया होगा, और साथ में इस वीडियो के लास्ट में मैं उन सबको अटैच कर दूंगा। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में जाकर के जो डिटेल वीडियोज़ हैं आप उनके लिंक पर भी क्लिक करके देख सकते हैं, इनसाइड इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी और बहुत बड़ी खबरें हैं, तो प्लीज़ उन वीडियोस को भी देख लीजिएगा। फ़िलहाल अभी इस वीडियो में हमने बात की है जो खिलाड़ियों को रिटेन कर चुकी है टीम उनके बारे में, कप्तान कौन होगा, आरसीबी क्या करेगी, क्या केएल राहुल के पास जाएगी। अच्छा, यहाँ पर आरसीबी की बात रह गई ना, आरसीबी की बात और कर लेते हैं, ठीक है। विराट कोहली कप्तानी करते हुए आपको दिखाई देंगे इस सीज़न में, ये बात मान लीजिए आप, और आपको पता भी चल जाएगा जब टीम अनाउंस होगी तो। उसके बाद में रिटेंशन के रूप में जो हैं वो विराट कोहली हैं, ठीक, साथ में उनके फिर रजत पाटीदार हैं और विल जैक्स हैं और मोहम्मद सिराज को लेकर के डायलेमा बना हुआ है, इनको रिटेन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो अपने आप में बड़ी खबर आई है कि विराट कोहली एक बार फिर से आपको कप्तानी करते हुए दिखाई देंगे और विराट की कप्तानी जो जो लोग मिस कर रहे थे उन सब के लिए मज़ेदार बात है ये, उन वो सब एंजॉय कर पाएंगे, विराट को एक बार फिर से आईपीएल में कप्तानी करते हुए देख पाएंगे। और एक बार अगर अब की बार कप जीत जाती है टीम, ट्रॉफी जीत जाती है आईपीएल की, तो फिर इस पर सोने पे सुहागा वाली बात होगी। विराट की कप्तानी, आरसीबी और फिर आईपीएल की ट्रॉफी उनके पास में। तो सारे फैंस को इस चीज़ का इंतज़ार बहुत बेसब्री से होगा। अब आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल प्रेस कर लीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको क्या लग रहा है rishabh pant किस टीम में जा रहे हैं। कमेंट ज़रूर कीजिएगा। डिटेल वीडियो प्लीज़ देखना मत भूलिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है सारे वीडियोस के टाइटल के साथ में, आप प्लीज़ क्लिक करके देख लीजिए। उसके अलावा जो बात है वो ये है कि बहुत सारी टीम से और भी अपडेट्स लगातार आ रहे हैं, बट केकेआर से झटका श्रेयस अय्यर को या श्रेयस अय्यर ने झटका दिया है केकेआर को, वो देखने वाली बात अपने आप में रहेगी। फिलहाल अभी इस वीडियो में इतना ही है। आप सबको एक बार फिर से हैप्पी दिवाली, आप सबके परिवार को हैप्पी दिवाली, और उम्मीद यही करूँगा कि आपका ये त्यौहार बहुत अच्छे से जाए, आप लोग बहुत अच्छे से एंजॉय करें। ध्यान रखिएगा बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ वाले पटाखे ना चलाएं और जानवरों को किसी भी तरह की परेशानी ना हो, पक्षियों को किसी तरह की परेशानी ना हो, इस बात का प्लीज़ ध्यान ज़रूर रखिएगा। Thank you so much for watching the video.